आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपने भी calendula flower plant को गमलों में या गार्डन के अंदर लगाया हुआ है तो उसकी केयर कैसे करनी है और उसको कौन कौन सा fertilizer देना है, उसके बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, मैंने calendula flower plant को गमलों के अंदर लगाया हुआ है और इसको रिपोर्ट कैसे करना है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है, इसका लिंक आपको मुझे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को देखकर आप भी सोइल मिक्सर रेडी कर सकते हैं और calendula flower plant को गमलों के अंदर रिपोर्ट कर सकते हैं। आप देखिए दोस्तों, आज रिपोर्ट किए हुए पर दस दिन हो चुके हैं। दस दिन के बाद मैं आपको update दिखा रहा हूँ यहाँ पे। अब बात करते हैं यहाँ पे केयर की। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात आती है वाटरिंग की। Calendula flower plant हमारा सर्दी का प्लांट है, तो इसमें जो वाटरिंग करनी है वो आपको हल्की वाटरिंग करनी है और वाटरिंग आपको स्प्रे के थ्रू करनी है। और वाटरिंग आप तभी करें जब आपको मिट्टी हमारी यहाँ पे सूखी दिखाई दे ऊपर से, तभी इसमें हल्की वाटरिंग कर दें। साथ ही बात करें इसकी केयर की, तो देखिए कीट मकोड़े ज़्यादा लगते हैं इसमें। सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा इसमें लीफ माइनर, यानी पत्तियों पर वाइट कलर की लाइन आपको देखने को मिलेगी, वो डिसीज होती है हमारी लीफ माइनर। तो लीफ माइनर के बचाव के लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है नीम ऑयल या फिर आप ले सकते हैं लौंग का तेल। आपको जो मात्रा लेनी है पाँच एम एल पर लीटर के हिसाब से आपको मिक्स कर लेना है और दस दिन में आपको एक बार इसका स्प्रे calendula flower plant पर अच्छे से कर देना है और ये स्प्रे आपको शाम के समय में करनी है। इस स्प्रे के करने से लीफ माइनर जैसे डिसीज़ को हम कंट्रोल कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे fertilizer की। तो calendula flower plant के लिए best fertilizer क्या क्या आप दे सकते हैं। देखिए इसमें सबसे पहले अगर आपके पास डीएपी अवेलेबल है तो डीएपी की चार से पाँच दाने आप calendula flower plant को दे सकते हैं। इसके लिए आपको मिट्टी के अच्छे से गुड़ाई कर देनी है, उसके बाद आप उसमें चार से पाँच दाने डीएपी के डाल दीजिएगा, जिससे आपको fertilizer की पूर्ति हो जाएगी आपके calendula flower plant की। साथ में अगर आपके पास वर्मी Compost है या गोबर की सड़ी हुई खाद है, उसका यूज भी आप कर सकते हैं fertilizer के रूप में। साथ ही calendula flower plant हमारा विंटर का प्लांट है, तो इसमें हम mustard cake liquid fertilizer भी हम दे सकते हैं, जो हमारा बेस्ट रहेगा flower plant के लिए। उसमें सारे पोषक तत्व होते हैं जो flower plant के लिए ज़रूरी हैं। साथ में अगर आपके पास अवेलेबल है एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस, तो आप उसको भी fertilizer रूप में प्लांट में दे सकते हैं। ये fertilizer आप दे सकते हैं calendula flower plant में। इससे क्या होगा, fertilizer का आपको सम, किस समय देना है, पंद्रह दिन में एक बार आपको fertilizer जरूर देना है। और fertilizer देने से पहले आपको मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर देनी है, उसके बाद ही fertilizer आपको अपने प्लांट में देने हैं। अगर ये fertilizer आप समय पे देंगे तो प्लांट हमारा स्वस्थ रहेगा, प्लांट पे फ्लावर ज़्यादा आएंगे और प्लांट में इंसेक्ट भी कम लगेंगे अगर आप नीम ऑयल या फिर लौंग के तेल का स्प्रे करते हैं दस दिन के अंदर एक बार। तो ये है केयर, कैसे आपको calendula flower plant की केयर करनी है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम calendula flower plant की केयर कर सकते हैं, उसमें क्या क्या fertilizer दे सकते हैं। सब कुछ जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है।